तो विष्णु ने कहा ऐसा किया क्यों रे भाई, शिव में मेरे में तुम क्या फर्क देखते हो क्या? गुरु जो विद्वान होता है अपने शंकाओं का समाधान करने की शक्ति रखता है, आओ वो योग्य है और तुम्हारी सारी साधनाओं के साथ तुम्हें हुष्ट पुष्ट बनाता है, तुम्हें जंगल में भी जंगल में भी हरा भरा रखता है, तुम्हें जंगल में भी सारी छाया देने के लिए तुम्हें एक श्रेष्ठ व्यक्तित्व बनाता है, उसे गुरु कहा गया। धन देने वाले को गुरु नहीं कहा गया है। या धन देता है तो फिर बीमार बना देता है, बीमार देता है तो धन देता है, विद्या देता है तो लक्ष्मी खींच लेता है, लक्ष्मी देता है तो विद्या खींच लेता है। ऐसा नहीं होता। जो इन सारे चीजों को एक जगह खड़े होकर दें वो गुरु है, और इसको समान रूप से दे सकें। वहां तेरे कष्टों में केवल गुरु चाहता है कि तू समर्पित है या नहीं। जिस प्रकार वृषभध्वज था, शिव को मानता था तो शिव को ही मानता था। देखो शिव को मानने के कारण हुआ क्या कि वो शिव जी उसके लिए सारे देवताओं के साथ झगड़ने के लिए तैयार हो गए, मेरे शिष्य के लिए मैं झगड़ता हूं कि तुमने ऐसा क्यों किया। और जब गए तो विष्णु भगवान ने शिव जी को शांत किया, बोले मैं शिव जी आप जानते हैं मैं तुम्हें नमस्कार करता हूँ, रोज तुम्हारी ध्यान धारणा करता हूँ। उसकी शिव जी का शिव जी के स्मरण करने में लक्ष्मी और विष्णु का भी स्मरण है, ये सूर्य नारायण भगवान नहीं जानते थे, शायद उन्होंने शाप दे दिया, आप उन्हें क्षमा करें। भगवान शिव ने कहा क्षमा करने से नहीं होगा, मेरा शिष्य जिसे उन्होंने शाप दिया है गरीबी का, उनको धनवान बनाने का कोई मार्ग बता दे तब जाके आगे चलता हूं, नहीं तो नहीं चलता। और शाप का उस शाप हो जाना चाहिए। सूर्य नारायण ने कहा हम शाप तो देने आता है, उस शाप करने नहीं आता, तो अब उसके उसको कैसा करें, उसे धनवान कैसे बनाए। तब उन्होंने कहा, भगवान शिव ने और विष्णु भगवान ने कहा कि तुम सब जानते हो, क्यों ऐसा चाहते हो कि तुम ये सारी चीजें हो, तुम ही उसको उस शाप देकर कर सकते हो। तो उन्होंने कहा जो वृषभध्वज है वो तेरा शाप शाप तो दे दिया, मेरे शिष्य को एक क्षण के लिए चलेगा, वो एक क्षण के लिए दरिद्र हो जाएगा और सौ साल के लिए धनवान बन के रहेगा, मैं आशीर्वाद देता हूँ। और उन्होंने उस शाप को भी चलाया और इधर अपना आशीर्वाद भी दे दिया। तो ये समर्पण की स्थिति हमारे में नहीं आती। हमने ये जब तक समर्पण हमने नहीं किया, हमारे में इस समर्पण की स्थिति नहीं आई, तब तक हम गुरु से कुछ भी प्राप्त नहीं कर सकते। शिव हो या शक्ति हो, आज हमारे माता पिता, हमारे shiva shakthi, हमारे लक्ष्मी नारायण, हमारे भगवती नारायण, उनका आज <clears throat> पाणिग्रहण महोत्सव है। और जिस दिन मुझे पता है नाइनटीन नाइंटी सेवन गुरुजी का शिविर हो गया था और नाइनटीन नाइंटी एट पाँच जून को पाणिग्रहण महोत्सव जोधपुर में था। और मैं जोधपुर में गुरुजी को इसलिए गया था कि जुलाई में Guru Purnima थी और मैं गुरुजी से पाम्पलेट लेकर दे, देने गया था। गुरुजी उस समय बहुत अशक्त और बीमार थे। मैं उस दिन गया, जोधपुर में ही गुरुधाम में ही शिविर चल रहा था। तो उस दिन गुरुजी बहुत धीमे से आए। आने के बाद गुरुजी ने देखा और थोड़ी देर के बाद कहा, जोशी अब तू प्रवचन दे, तू बात कर। मैं एकदम ऐसा रुक गया कि अब मैं क्या बताऊं। मैं खड़े हो गया और कहा, पहले गुरुजी का नामस्मरण वगैरह किया और गुरु से कहा कि आज पाणिग्रहण महोत्सव का दिन है। कहते हैं कि इसे हमारे आंध्र या तेलंगाना में विवाह को कल्याण कहते हैं, कल्याण महोत्सव, विवाह महोत्सव को कल्याण महोत्सव कहते हैं। और तुम आज कहीं शिव पार्वती श्रीशैलम जाओ या तिरुपति जाओ या कहीं भी जाओ, वहाँ उस लक्ष्मी नारायण या तिरुपति बालाजी का कल्याण महोत्सव रोज होता है, रोज उनका विवाह करते हैं। और शिव जी का भी रोज कल्याण, आज श्रीशैलम में जाओ शिव पार्वती का कल्याण करते हैं। और कहते हैं कि जिनके घर में शादियाँ नहीं होती वो लोग अगर वो शिव कल्याण का कार्यक्रम करते हैं, हाँ बहुत बड़ा सत्संग है, दस ग्यारह हज़ार की उसकी फीस है, शिव पार्वती को बिठाकर उनका विवाह महोत्सव करते हैं। उनके घर में शादियाँ नहीं होती है तो शादियाँ करते हैं। ये तिरुपति में तो और ज़्यादा पैसा है। हाँ, तो उस दिन मैंने वहाँ खड़े रहकर ये कह रहा था कि आज मेरे लिए बालाजी के तिरुपति या पद्मावती मेरे गुरुदेव ही है, शिव पार्वती भी मेरे गुरुदेव ही है। और आज अगर मैं मेरे गुरु रूपी लक्ष्मी नारायण को भगवती नारायण की शुभ विवाह का यह कल्याण महोत्सव, ये पाणिग्रहण महोत्सव मैं मनाता हूँ, तो आज हमारे पास इतने भी जितने भी साधक बैठे हुए हैं उनके घर में कभी अशुभ नहीं होगा, उनका कल्याण होगा, उनके घर में कल्याण महोत्सव होगा। मैं जानता हूँ मैं जानता हूँ कि गुरुजी उतने बीमार होने पर भी तालियां बजाते हुए कहा कि ये बात सही है, और गुरुजी ने मेरे बात का समर्थन किया। कहते हैं कि जो पाणिग्रहण महोत्सव गुरुजी का मनाता है उनके घर में शुभ कार्य जरूर होते हैं, जरूर होने ही चाहिए। और उस दिन पाणिग्रहण महोत्सव का वो महोत्सव संपन्न हुआ। मैं उस दिन पाँच जून नाइनटीन नाइन्टी एट को पाणिग्रहण महोत्सव जोधपुर में हुआ था और मैं वहाँ यह ही ऐसे ही प्रवचन देते समय गुरुजी के कहने पर मैंने पाँच मिनट के लिए प्रवचन दिया था। और मैं आज भी कह रहा हूँ, इस भवानी माता के मंदिर में हम आए हैं तो आज गुरुजी का पाणिग्रहण महोत्सव यहाँ संपन्न कर रहे हैं। मैं आपको एक ही बात कहता हूँ, आप अपने गुरु के प्रति जितने समर्पित रहें, यही समर्पण उसे नहीं कहते हैं। समर्पण का अर्थ होता है, मैं बार बार कहता हूँ, तुम्हें चाहे सुख हो दुख हो कष्ट हो सुख हो, तुम एक गुरु को मानते हो तो मानो, गुरु को उस मान कर चलो। चाहे तुम्हारे शरीर पर पीड़ा आ जाए, तुम्हारे ऊपर पहाड़ गिरे, तुम कहो मेरे गुरु स्वामी निखिलेश्वरानंद जी है। जिस दिन ये बात कहेंगे उस दिन पहाड़ भी तुम्हारे सामने छोटा लगने लगेगा और ये कहेगा कि इस शिष्य को हम कुछ नहीं कर सकते, इसका कुछ बिगाड़ नहीं सकते। हम एक बार नहीं, हमारे पास ऐसे कितने ही उदाहरण हैं। पांडवों ने वनवास अनुभव किया, लेकिन कहा कि कृष्ण तुम हमारे साथ रह जाओ, हम वनवास अनुभव करने के लिए तैयार हैं। ये समर्पण था पांडवों का और वे सामर्थ्यवान हुए और उन्होंने उस युद्ध को जीता। अगर आज हम होते, मैं कहूं कि चलो जंगल में चलना है, पति पत्नी को छोड़ करके कितने लोग आने आने के लिए तैयार हैं? गुरुजी ने मेरे बच्चे पढ़ रहे हैं, गुरुजी बीवी बीमार है, मेरी नौकरी है, ऐसा कहने वाले लंबा चौड़ा लिस्ट देने वाले सब लोग, लेकिन जंगल में आने के लिए मेरे लिए कोई तैयार नहीं।
ये कब तक चलेगा कि जब तक कहा है कि तुम्हारे लिए तुम्हारे साथ मैं जंगल में भी आने के लिए तैयार हूं, इस दिन तुम जिस दिन समर्पित हो जाओगे तुम्हारे को पीछे पलट के देखना नहीं होगा, चाहे वो समर्पण का समय एक साल हो या दस साल, लेकिन जब तुम पलटोगे तो तुम महाराजा कहलाओगे, तुम्हें कोई हरा नहीं सकता। जिस दिन साधना करोगे, जिस साधना संपन्न करते अपने गुरु के साथ समर्पित होकर रहोगे। गुरु जी के साथ समर्पित होने का मतलब मैं बहुत बार कहता हूं तुम्हें कि तुम महीने के पांच दिन साधना के लिए मुझे दे दो, मैं तुम्हारे पूरा महीना नहीं चाहता, महीने के पांच दिन केवल दिया करो कि तुम्हें साधना करना। आज मैं देख रहा हूं आश्रम में धीमा धीमा वह भी वो स्थिति भी बढ़ रही है। लोग नौकरी करने वाले भी कह रहे हैं कि गुरुजी हम पांच दिन के लिए साधना के लिए आए हैं। अभी गत महीने में भी दस लोग आए और गुरुजी हम पांच दिन देने के लिए आए और मैंने उनको पांच दिन एक विशिष्ट गुरु साधना संपन्न करवाई। आप एक महीना, हर एक महीना पांच दिन केवल आश्रम में आकर हो और साधना करके जाओ। बाद में तुम केवल गुरु मंत्र जप करो, कोई साधना करने की जरूरत नहीं है। तुम्हें अगर दशमाविद्या सिद्ध नहीं हुई तो कहना मैं गलत हूं। मैंने कहा है कि तुम केवल पांच दिन तुम्हारे मुझे समर्पित करो, महीने के पांच दिन, और आकर साधना संपन्न किया करो। अभी तो शुरुआत हुई है और लोग आ रहे हैं। अगर आगे ये संख्या बढ़ गई तो मैं चाहता हूं कि हम ऐसे जंगलों को एक दिव्य अनुभव, दिव्य श्रेष्ठता के साथ इसको एक बड़ा महल, माता के साथ देवताओं को आने की क्रिया करेंगे। मैं जब आपको जिस राम मंदिर की बात मैंने बताई थी कि बीस साल पहले था, आज उस वो राम मंदिर जहाँ जंगल में था वो आज करोड़ों का राम मंदिर है और उस वहाँ लाखों लोग आते हैं। ये जब आंध्र अलग हो गया तो वहाँ उस उंटमिट्टा नाम का राम मंदिर है और वहाँ लाखों के लोग आकर राम मंदिर में रहते हैं। जिस दिन मैं जिस दिन गया था वहाँ कोई नहीं था। ऐसा ही उदाहरण बहुत, रेणुका माता मंदिर जहाँ यहाँ है, हमारे साधक और भी है, वहाँ भी पहली बार मैंने विष्णु कवि के मंदिर में साधना संपन्न की थी और वो लोगों ने कहा था कि गुरुजी आप साधना संपन्न करके गए और उस विष्णु कवि के मंदिर को गवर्नमेंट में गवर्नमेंट में पैसे साधना की और वो बहुत श्रेष्ठता के साथ विष्णु कवि विष्णु कवि का मंदिर हुआ। यह मैं मेरी महत्ता नहीं कहता हूँ, ये गुरुजी की महत्ता है और यह उस भवानी, उस देवता की महत्ता है जो यहाँ बुलाकर हमारे साधकों के साथ साधना करवाते हैं और उस श्रेष्ठता के साथ उसकी भव्यता। मैं कहता हूँ आप अगर एक पाँच साल के बाद इसी भवानी माता मंदिर को देखो और माता की इच्छा हुई और गुरु की इच्छा से अगर ये कार्य हुआ है तो यह भी एक महान मंदिर बनेगा। आप सब देखते देखते रहना, आप इस नागपुर में इसकी प्रशंसा करते रहोगे कि ऐसा हुआ। आज फूली मामी का निखिल चेतना केंद्र हो या भंडारा का निखिल चेतना केंद्र हो, जंगल में कहीं एक जगह जाकर बैठे हैं दूर, लेकिन पाँच साल में उसमें उसमें कितना हुआ और बीस साल में इतना कैसे, इसमें कितना चेंजेस हुआ। उस्मानाबाद में जंगल में ही स्थापना की है निखिल चेतना केंद्र की, बार्शी में हुई है हुआ है। इस तरह जितने निखिल चेतना केंद्र समर्पण के साथ, जहाँ झगड़ा नहीं, केवल समर्पण के साथ हुआ है, आज।